जय बजरंगबली। प्रिय मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे आप स्वयं जाने अपने कुंडली के माध्यम से दुर्घटना के योग। मित्रों, आप स्वयं जान सकते हैं कि आपके कुंडली में दुर्घटना के योग कैसे बन रहे हैं, क्योंकि आप जितना ही विश्लेषण करें कुंडली का उतना ही आपको जानकारी प्राप्त होती रहेगी। मित्रों, आइए हम जानते हैं, चंद्रमा नीच राशि का हो, साथ ही मंगल बैठा हो, तो ऐसे व्यक्ति को जल से खतरा होता है, पानी संबंधित उसे दुर्घटना हो सकती है और पानी से उसे नुकसान पहुँच सकता है। मित्रों, आप ध्यान से यदि विश्लेषण करेंगे तो आप बहुत अच्छी तरह से कुंडली का विश्लेषण करना सीख जाएं, कुंडली देखना सीख सकते हैं। आइए हम दूसरा देखते हैं, यदि सप्तमेश की महादशा चल रही हो तथा द्वितीयेश की अंतर्दशा चल रही हो तो साथ में अष्टमेश या षष्ठेश की प्रत्यंतर दशा में दुर्घटना के योग बन जाते हैं, दुर्घटना के योग बनते हैं और दुर्घटना होने की संभावना हो जाती है। इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है और आप जब ध्यान रखेंगे तो आपको जानकारी होती रहेगी। आइए अगला देखते हैं, मंगल शनि केतु सप्तम भाव में हो तो उस जातक का जीवन साथी ऑपरेशन या आत्महत्या का कारक बनता है। वह स्वयं अपने हाथों से मृत्यु करने के संभावना होने लग जाती है, अपने आत्म हाथों से अपनी आत्महत्या करने का प्रयास प्रयास करेगा, क्योंकि ऐसे जब योग बनते हैं तो स्वयं आदमी अपने दुखों से दुखित होकर आत्महत्या करने का प्रयास करता है। आगे देखते हैं, मंगल से शनि राहु केतु का संबंध हो, षष्ठम और अष्टम भाव और इसके स्वामी अशुभ स्थान में हो, वाहन दुर्घटना के कारक शुक्र पर पाप प्रभाव हो, लोहा यंत्र से दुर्घटना में शनि पर पाप प्रभाव हो, अग्नि से संबंधित कई ऐसे दुर्घटनाएं में मंगल और शनि पर पाप प्रभाव पड़ता हो, पशु संबंधित जब दुर्घटनाएं होती हैं तो शनि चतुष्पद राशि का प्रभाव में हो तो अष्टम से इसी तरह आगे देखते हैं तो दुर्घटना में सूर्य का प्रभाव यदि होता है तो संभावना दुर्घटनाएं की बनती हैं। आत्म संबंधित दुर्घटनाओं का जो कारक है राहु होता है, राहु यदि है तो दुर्घटना के योग कारक ज्यादा संभावना बन जाती है और जब ज्यादा संभावना बन जाती है तो दुर्घटना के योग ज्यादातर बन जाते हैं। आगे देखते हैं, अष्टम भाव में मंगल शनि के साथ हो या शत्रु राशि का सूर्य हो तो आग संबंधित दुर्घटनाएं एक्सीडेंट के योग बन जाते हैं और बनते हैं। हाँ मित्रों, आप यदि विशेष रूप से देखेंगे, सूक्ष्म रूप से देखने का प्रयास करेंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ सकता है।
क्योंकि हम जब कुंडली को देखते हैं तो उसको सूक्ष्म रूप से देखने का प्रयास नहीं करते हैं। जब नहीं करते हैं तो हमें समझ में नहीं आता है। मित्रों, यदि आप अच्छी तरह से देखने का प्रयास करेंगे तो मुझे हंड्रेड परसेंट विश्वास है कि आप हर चीज़ जान सकते हैं और आपको जानने का बहुत अच्छा अनुभव हो सकता है। आगे देखते हैं, यदि शनि और मंगल का संबंध बन रहा है तो आग संबंधित दुर्घटना के योग बन सकते हैं। सड़क दुर्घटना के योग के लिए शनि और केतु की स्थिति देखी जाती है। यदि ऐसे योग बन रहे हैं, केतु और शनि की स्थिति यदि खराब है तो आपको सड़क में दुर्घटना हो सकती है। अचानक आपके सड़क दुर्घटना से आपको नुकसान पहुँच सकता है। आग संबंधित समस्याओं से आपको जूझना पड़ सकता है और आपको नुकसान होने की संभावना जताई जा सकती है। मित्रों, आगे चल के आपको बताते हैं, जैसे कि आप देखते हैं कि बहुत से ग्रह आपको नुकसान करते हैं और दुर्घटना के योग कारक बना देते हैं। यह आपको आगे के बता रहा हूं मैं। षष्ठम भाव जो छठा भाव कहलाता है मित्रों, उस भाव का यदि शनि शत्रु राशि शत्रु राशि का या नीच राशि में होकर बैठा हो तो साथ ही केतु बैठा हो तो आपको पशु संबंधित दुर्घटनाएं हो सकती है। मित्रों, आपको अच्छी तरह से ज्ञात कर लेना है क्या षष्ठम भाव में कौन सा ग्रह बैठा हुआ है, किस तरह बैठा हुआ है और कैसा आपको शुभ फल देगा। आप यह विशेष रूप से देख सकते हैं क्या आपके षष्ठम भाव में केतु बैठा है तो बैठा हो तो पशु संबंधित आपको चोट लगने की संभावना हो जाती है और आपको नुकसान पहुंच सकता है। मित्रों, जैसे कि आज हम फिर पुनः आप लोगों को दूसरा भाव बताएं कि आप देखते हैं कि अचानक आपको दुर्घटना फोर व्हीलर किस होती है, किसके दशा और किसकी अंतरदशा में ये आपको नुकसान हो जाता है। बहुत से कह देते हैं कि मेरा समय खराब है मित्रों, क्योंकि अंतरदशा प्रति अंतरदशा दशा सूक्ष्म दशा जब आती है तो नुकसान होता है। आइए चर्चा एक बार दो बार दो पहिए वाहन से दुर्घटना के योग कैसे बनते हैं इसके बारे में चर्चा देखते हैं। शनि और शुक्र का संबंध बन रहा है तो दो पहिए वाहन से दुर्घटना के योग संबंध बन जाते हैं। दो पहिए के वाहन से आपको दुर्घटना, अचानक दुर्घटना का सामना करना पड़ सकता है। आइए फिर हम देखते हैं, चर्चा कर रहे थे कि अंतर्दशा, प्रति अंतर्दशा और सूक्ष्म दशा के संबंधित आपको कैसे दुर्घटना के योग बनते हैं, आपको दुर्घटना से कैसे आपको बचना है। मित्रों, आगे हम देखते हैं, जैसे कि देख रहे हैं लोहा और मशीनरी संबंधित दुर्घटना के लिए शनि की स्थिति बनाती है। शनि इसका जुम्मेदार होता है। कुंडली में यदि शनि और राहु आपस में संबंध बना रहे हैं तो चार पहिए वाहन से आपको दुर्घटना हो सकती है और दुर्घटना के योग बन जाते हैं। मित्रों, इन चीजों को आपको विशेष विश्लेषण करना है, विशेष रूप से ध्यान देना, सूक्ष्म रूप से ध्यान देंगे तो आपको अच्छी तरह से जानकारी हो सकती है। मित्रों, जैसे कि आज हम, हम पहले से पहले चर्चा करने का प्रयास कर रहे थे, बहुत से मित्रों का कहना है कि किसकी अंतर्दशा प्रति अंतर्दशा सूक्ष्म दशा में दुर्घटना होती है, उस संबंधित में आपको मैं विशेष रूप से बताने का प्रयास करूँगा। मित्रों, यदि आप हमारे चैनल में बने रहे तो लास्ट तक वीडियो को देखते रहे ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके कि किन किन योगों के कारण हमें दुर्घटनाएँ होती हैं, किन किन योगों के कारण हमें नुकसान हो सकता है। मित्रों, आइए देखते हैं जैसे कि किन किसकी दशा में हो रहा है। सप्तमेश के साथ मंगल शनि हो तो दुर्घटना के योग बन जाते हैं। द्वितीय मार्केश के महादशा, महादशा में, सप्तमेश की अंतर्दशा में और सप्तमेश की अंतर्दशा में, अष्टमेश या षष्ठेश की प्रति अंतर्दशा में दुर्घटना के योग बन जाते हैं। मित्रों, यदि आप देखेंगे तो दशाओं का भी ध्यान देना है और भावों का भी आप ध्यान देंगे तो आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं कब और किस समय दुर्घटना के योग बन रहे हैं। मित्रों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर तक करें ताकि आपको आने वाली वीडियो आपको प्राप्त हो सके। मित्रों, अगले वीडियो के साथ मैं पुनः आपको एक अच्छी वीडियो के साथ बताने का प्रयास करूँगा, कुछ नई जानकारी देने का प्रयास करूँगा। मित्रों, आप हमारे वीडियो में जहां कहीं भी आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमारे नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आप मुझे मेल कर सकते हैं, मेल के माध्यम से आप मुझे जानकारी आप मुझसे प्राप्त कर सकते हैं। लास्ट तक हमारे वीडियो को देखते रहें ताकि आपको अच्छी तरह से विधिपूर्वक आपको समझ में आ सके। मित्रों, आप सबको हमारी दीपावली की, की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं दीपावली की। मित्रों, जय श्री राधे, जय श्री श्याम।